Hello friends, welcome back to my channel. आज Pragya's Kitchen पे शेक बनाया जा रहा है। वैसे तो हमारे चैनल पर शेक की रेसिपीज़ बहुत सारी डली हुई है, बट आज का शेक कुछ स्पेशल है, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है, क्योंकि आप अगर इसके हेल्थ बेनिफिट्स सुनेंगे तो चौंक जाएंगे, सोचेंगे ये हमने पहले क्यों नहीं पिया। अभी भी आप शेक बनाकर पी सकते हैं, गर्मियों में शेक पिए जाते हैं, बट आज का शेक बहुत ही अमेजिंग है और बहुत ही अलग होगा, क्योंकि आज अपन गोंद कतीरे से शेक बनाने वाले हैं। पुराने ज़माने में लोग ये gond katira बहुत यूज़ करते थे, क्योंकि इसकी तासीर बहुत ठंडक देने वाली होती है। आपके पेट में कोई भी समस्या है, ये gond katira एकदम ख़त्म कर देता है। इस गोंद को लेने से आपके अगर कमर में दर्द है या हड्डी की कोई भी समस्या है, ये गोंद अगर आप लेंगे तो धीरे धीरे आपको इसका असर पता चलेगा। ये देख सकते हैं इस तरीके का ये गोंद होता है। ये बड़ा बड़ा होता है, ऑर्डिनरी गोंद से थोड़ा ये अलग होता है। और ये मैंने ऑनलाइन मंगाया, इसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया जाएगा, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। इसका शेक बनाने के लिए मैंने ये इतना सा गोंद लिया और हमाम दस्ते में इसको कूट लेते हैं। आप चाहे तो मिक्सी में इसका पाउडर भी बना सकते हैं। मैंने इसको कूट लिया और एक बाउल लिया है, देख सकते हैं मैंने 1 टीस्पून जितना ही गोंद लिया है। ये गोंद फूल कर इतना ज़्यादा हो जाता है, इसको फुल बाउल भरकर आप रख दीजिए। ओवरनाइट भी रख सकते हैं और 5 से 6 घंटे इस तरीके से इसको छोड़ दे, ये बहुत ज़्यादा जेली की तरह फूल जाएगा। मैंने पहले भी इतना गोंद भिगो के रख रखा है। पहले अपन इसका शेक तैयार कर लेते हैं। देख सकते हैं किस तरीके से ये हो जाता है। ये ऐसे भी आप ले सकते हैं, इसमें मिश्री डाल दें, ऐसे भूखे पेट आप इसको ले सकते हैं, बट आज अपन इसका शेक तैयार करने वाले हैं। इस गोंद को आप किसी भी तरीके से लेंगे, इसकी तासीर बहुत ज़्यादा ठंडक देने वाली है और गर्मियों के लिए ये रामबाण औषधि समझ लें आप तो भी कोई अतिशयोक्ति नहीं है, क्योंकि बच्चों को अपन बहुत तरीके की चीज़ें खिलाते हैं, बट आज ये आप पिलाकर देखें तो बच्चे खुश हो जाएंगे। इसको बनाने के लिए मैंने मिक्सी का जार लिया है। इसके अंदर सबसे पहले मैं नॉर्मल जो दूध होता है अपने कच्चा या उबला हुआ ठंडा दूध लिया है मैंने। पहले अपन सबसे नॉर्मल वाला शेक बनाना है। इसके अंदर मैं 2 ग्लास जितना शेक बना रही हूँ तो 2 टीस्पून जितनी चीनी ले रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं या मिश्री भी डाल सकते हैं। ये अपन नॉर्मल दूध और शक्कर वाला शेक बना रहे हैं, इसमें कोई भी फ्लेवर ऐड नहीं कर रहे हैं अपन। अभी तक अपन ने इसमें gond katira नहीं डाला है, इसको ऐसे ही ब्लेंड करना है। ये मैंने इसको 30 to 40 second के लिए ब्लेंड किया और ये अपना नॉर्मल बिना फ्लेवर और कलर वाला शेक बनकर तैयार है। इसको अपन सर्व कर देते हैं।
ये मैंने 2 ग्लास ली और इसके अंदर ये दूध मैंने सर्व कर दिया। अब अपन ने जो gond katira भिगो के रखा है वो एक एक टेबल स्पून भरकर इसके अंदर डालकर चम्मच से हिला देते हैं। ये अपना नॉर्मल gond katira शेक बनकर तैयार हो चुका। आपको विश्वास नहीं होगा, ये खाने में और पीने में दोनों में बहुत टेस्टी होता है। ये अपना नॉर्मल वाला शेक तो बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप जैसे इसको लेंगे आपको इसके बेनिफिट्स भी नज़र आने लगेंगे। आप ये ज़रूर लें, गर्मियों के लिए बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। ये अपना नॉर्मल वाला शेक मैंने सर्व किया है, देख सकते हैं। अब अपन नेक्स्ट शेक की तरफ चलते हैं। उसके लिए मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। अब अपन gond katira को रूह अफ़ज़ा शरबत के साथ तैयार करने वाले हैं। तो मैंने एक ग्लास इसमें चिल्ड मिल्क लिया है और 1-2 टेबल स्पून मैंने रूह अफ़ज़ा शरबत, इसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया जाएगा। अब मैंने इसको 30 to 40 second के लिए मिक्सी में चलाया और ये अपना रूह अफ़ज़ा वाला शेक बनकर तैयार हो चुका है। अब मैंने इसको ग्लास में सर्व कर दिया है। अब अपन ने जो gond katira सोक करके रखा है ये 1 टेबल स्पून भरकर इसके अंदर हिला देते हैं। ये अपना gond katira शेक बनकर तैयार हो चुका है। आप इसको किसी भी तरीके से ले सकते हैं। आप इसको आम के साथ लें या लेमनेड के साथ भी इसको आप ले सकते हैं। gond katira को आप किसी भी तरीके से ले सकते हैं, चाहे आप शिकंजी में लें या आप ऐसे ही भिगा हुआ मिश्री मिला के लें या फिर आम रस में लें, कैसे भी लें, क्योंकि इसकी तासीर गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छी है, एकदम ठंडक देने वाली है। आपके बच्चों के अगर नक्सीर आ रहा है तब आप ये शेक बना के देंगे तो बिल्कुल नक्सीर आना बंद हो जाएगा। और आपके अगर किसी के पाइल्स की समस्या है या फिर मुंह में छाले हो रहे हैं तो इस तरीके से आप शेक बना के पिए तो आपके बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इसके रिज़ल्ट बहुत ही अमेजिंग होते हैं। आप ज़रूर ये ट्राई करें और लोगों को भी शेयर करें ताकि लोगों को भी पता चले कि ये गर्मी के लिए कितनी अच्छी औषधि है और खाने में बहुत टेस्टी है। ऐसा नहीं है कि खाने में अच्छा नहीं है, बिल्कुल जेली की तरह ही लगता है। बाज़ार की जेली तो अपने बच्चों को बहुत बार खिलाई होगी, बट आप इस तरीके से बच्चों को ये शेक बना के देंगे तो बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे और उनका स्वास्थ्य भी खुश रहेगा। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching. मिलते एक नई रेसिपी के साथ। Stay safe, stay home.